हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Excel वाला पर। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम सीखने वाले बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज, यदि आपके पास इंग्लिश नेम है कोई और उसको यदि आप हिंदी में convert करना चाहते हैं तो वो आप किस तरह से कर सकते हैं। जैसे देखिए मेरी स्क्रीन पर आप देख रहे होंगे इस टाइप से, ठीक है। सो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जिससे मेरे जो भी लेटेस्ट वीडियो रहे वो आप तक बराबर पहुंचे फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। देखिए मेरे पास ये हमने एक डेटा लिया हुआ है, ये दोनों जगह पे सेम नाम है, मैं इसको हटा देता हूँ यहाँ पे। अब मुझे सपोज इस नाम को इंग्लिश की जगह हिंदी में नाम को translate करके लाना है, हिंदी में यहाँ पे इसको शो कराना है। तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, आप एक काम कीजिएगा, क्रोम ओपन कीजिएगा। सबसे पहले मैं क्रोम ओपन कर लेता हूँ यहाँ पे, ठीक है। ये मैंने क्रोम ओपन किया। यहाँ पे आपको आपकी जीमेल आईडी लॉगिन करनी है, ठीक है। जीमेल आईडी लॉगिन करने के बाद जो spreadsheet होती है हमारी गूगल शीट, उसको ओपन करना है। गूगल शीट को आप आपको ओपन करना है। यहाँ पे कोई भी आप एक शीट ले लीजिए, सपोज मैं ये न्यू शीट ले लेता हूँ, यहाँ पे ब्लैंक न्यू शीट, ठीक है। ये ओपन हो गई। अब कुछ नहीं करना है आपको, जो Excel का डेटा है इस डेटा को मैं कॉपी करके यहाँ पे डाल देता हूँ। ये मैंने गूगल शीट पे को पेस्ट कर दिया, ठीक है। इसका थोड़ा सा अलाइनमेंट मैं सेट कर लेता हूँ यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पे हम कुछ भी कर देते हैं, हिंदी की कन्वर्टर, convert टू हिंदी कर देते हैं इसको, टू हिंदी, ठीक है फ्रेंड्स। अब आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे एक छोटा सा फंक्शन पास करना है, इक्वल टू प्रेस करके गूगल translate, ठीक है। ये लिखा है गूगल translate, इस पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद टेक्स्ट दे रहा है, ये टेक्स्ट में आपको टाइप करना है ये नेम, ठीक है। यहाँ पे कोमा लगाइएगा। अब डबल कोट्स में आप टाइप कीजिएगा ई एन, ठीक है, इंग्लिश के लिए ई एन सिर्फ, और डबल कोट्स बंद कीजिएगा। अगेन कोमा ओपन कीजिएगा। यहाँ पर सोर्स लैंग्वेज में आप तो वापस जो टारगेट लैंग्वेज है इसमें आपको क्या शो कराना है वो टाइप कीजिएगा। यहाँ पे मैं डबल कोट्स में एच आई डाल देता हूँ, ठीक है। ये एच आई मैंने डाल दिया, इसको मैं बंद कर देता हूँ और यहाँ पे ब्रैकेट हम बंद करते हैं और इसको करते हैं ओके। तो ये देखिए यहाँ पे उसने ऑटोमेटिक फर्स्ट नेम को convert कर दिया। इस पे मैं डबल क्लिक करता हूँ तो ये देखिए विद इन वन सेकंड में यहाँ पे इंग्लिश नेम को उसने ऑटोमेटिकली हिंदी नेम में आपको convert करके दे दिया फ्रेंड्स, ठीक है। यदि अब आपको इसको Excel में लेना है तो कुछ नहीं, इसको कॉपी करें। कॉपी करने के बाद यहाँ पे कहीं भी आप पेस्ट कर लीजिएगा। ये सपोज मैं पेस्ट कर देता हूँ, अल्ट एच डब्ल्यू करता हूँ और अल्ट ओ सी ए करता हूँ। ये देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिकली convert होके आ गया फ्रेंड्स। यदि ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसको लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को। फिर भी यदि कुछ कन्फ्यूजन हो तो मुझे कमेंट जरूर कीजिएगा। Thank you.